Hi everyone, welcome to Current Crunch. तो हम स्टार्ट करेंगे आज का हमारा new thinker which is Talcott Parsons. अगर आपको इन डिटेल वीडियो देखना है talcott parsons का, तो जो मेरी चैनल पे नितिन सांगवान सर की प्लेलिस्ट बनी हुई है वहाँ पे आप इनके सारे टॉपिक्स का डिटेल वीडियो देख सकते हैं। Otherwise this video will also do. तो हम इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो इनके डिस्कस करेंगे। First, he was a pioneer of functionalism. हमें पता है कि वो फंक्शनलिस्ट थे। अमेरिकन सोशियोलॉजी के लिए उन्होंने काफ़ी काम किया था। He was an American, तो उन्होंने इस रिगार्डिंग एक इंपॉर्टेंट उनका वर्क भी है अमेरिकन सोसाइटी करके, अमेरिकन सोसाइटी, ठीक है। ग्रैंड फंक्शनल थियरीज जो बनाते थे, बाद में ये उनके लिए एक क्रिटिसिज्म भी बन गया, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि उनकी जो थियरीज थी वो उनकी प्रैक्टिकल एप्लीकेबिलिटी कम थी, क्योंकि काफ़ी बड़ी बड़ी बातें उन्होंने करी थी, ठीक है। तो ग्रैंड फंक्शनल थियरिस्ट भी उनको बोला जाता है। उन्होंने हमें सोशल एक्शन की थियरी दी है, जिसको आप general theory of social action या voluntaristic theory of social action भी कहते हो। सोशल एक्शन से अगर आपको याद आ रहा होगा, हमने कहीं और भी सोशल एक्शन पढ़ा है। कहाँ पढ़ा है हमने ये? मैक्स वेबर में, ठीक है। तो डिस्कस करते हैं थोड़ा हम, इन्होंने सोशल एक्शन के बारे में क्या कहा था। तो अगर आप मेरे वीडियोस रेगुलरली देख रहे हैं, आपने वेबर पढ़ लिया होगा, आपको पता है वेबर ने सोशल एक्शन की दो कंडीशंस दी थी। पहला कि जो एक्ट है उसका कोई मीनिंग होना चाहिए, meaning, and secondly was it should be oriented towards other individual. That means other individual important है एंड मीनिंग इंपॉर्टेंट है टुवर्ड्स अदर इंडिविजुअल, ठीक है। अब पार्सन्स ने क्या कहा था, ये वेबर का है, ठीक है। पार्सन्स ने क्या कहा था, उन्होंने कहा था an act consciously performed is a social action, consciously performed. That mean जो एक्शन आप सोच समझ के परफॉर्म करते हो, ऐसा नहीं आप खड़े होकर सड़क पे यॉन कर रहे हो तो वो कोई एक्शन नहीं हुआ, वो आपने कॉन्शियसली विद मीनिंग कोई एक्ट परफॉर्म नहीं किया है, ठीक है। तो उसके लिए इंपॉर्टेंट इन्हें चार कंडीशंस दी थी। पहला ही जो एक्ट है किसी सोशल कॉन्टेक्स्ट में होना चाहिए, that means you should be a member of the society while performing the act. Again अगर आप खड़े हो और आ, ऐसे बिना मतलब आप छींक रहे हो, ठीक है, खड़े रह के कहीं पे, तो उसको हम एक सोशल एक्शन नहीं बोलेंगे, फाइन। तो ये इन्होंने सोशल एक्शन का कहा था कि किसी एक सोशल सिचुएशन में होना चाहिए, एक सोशल कॉन्टेक्स्ट में होना चाहिए, and it should be oriented towards the attainment of a goal. That means एक गोल के लिए होना चाहिए social action. Third is your it should be it should be regulated by certain norms and values, ठीक है। And fourth is your it should involve investment of energy, investment of energy, ठीक है। तो एक सोशल सिचुएशन में होना चाहिए, it should be oriented towards some goal, attainment of goal जो है इसका पर्पस होना चाहिए, it should be regulated by norms and values of society and it should involve investment of certain energy. तो ये चार कंडीशंस हैं जो पार्सन्स ने दी थी आपको सोशल एक्शन की, ठीक है।
अब देखो ये सारी चीज़ें तो क्लियर हैं। अब आप सोच रहे हो कि इन्वेस्टमेंट ऑफ एनर्जी क्या होता है। देखो इनका बेसिकली बायोलॉजी सब्जेक्ट था, इनके अंडरग्रेड में बायोलॉजी मेजर्स इन्होंने लिया हुआ था, तो इन्होंने जहाँ भी एनर्जी की बात की है वो आपके सिंपल जो आप बायो में एनर्जी पढ़ते हो वो है। कोई भी अगर आप एक्शन करो, अगर मैं इस टाइम पे कोई एक्शन परफॉर्म कर रही हूँ, मैं बोल रही हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, कोई एनर्जी खर्च हो रही है, it involves the investment of energy, ठीक है। तो ये भी एक कंडीशन है, एक्शन में कोई एनर्जी आपकी लगनी चाहिए। ऐसा नहीं आप खड़े रह के कुछ ऐसी फालतू का सोच रहे हो, उसमें कोई आपकी एनर्जी यूटिलाइज नहीं हो रही है वो उस चीज़ में, तो वो कोई सोशल एक्शन आपका नहीं होगा। इसमें इन्वेस्टमेंट ऑफ एनर्जी होनी चाहिए, ठीक है। तो उन्होंने बेसिकली मेडिकल सोशियोलॉजी आप कह सकते हो सोशल बायोलॉजी को साथ साथ लेके चले हैं, और हमें काफ़ी जगह पे ये बायोलॉजी वाला जो कॉन्सेप्ट है वो उनकी थियोरीज में, उनके वर्क्स में देखने को मिलेगा। ये हो गया उनका थियरी ऑफ सोशल एक्शन, ठीक है। उन्होंने ही borrowed ideas from culturology, economic sociology and psychology. ये हम उनके सिस्टम लेवल्स जब आगे पढ़ेंगे उसमें आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। उन्होंने इंटीग्रेट किया फ्रेंच पॉजिटिविज्म को, जर्मन आइडियलिज्म को एंड फ्रेंच यूटिलिटेरियनिज्म को। फ्रेंच पॉजिटिविज्म यू नो कि पॉजिटिविस्ट क्या बोलते थे कि आप सोसाइटी को वैसे ही स्टडी करो जैसे आप नेचुरल साइंस को स्टडी करते हो। दैट मीन जो मेथड आप नेचुरल साइंस की स्टडी के लिए यूज करते हो वही मेथड्स आपको सोसाइटी की स्टडी के लिए भी यूज करने चाहिए। पॉजिटिविस्ट का कहना था। जर्मन आइडियलिज्म इज योर जो आपके नॉलेज है वो दरअसल आपके माइंड के इनहेरेंट स्ट्रक्चर पे डिपेंड करता है, ठीक है, आपकी आइडियोलॉजी पे डिपेंड करता है। French utilitarianism is your simply हम कोई भी जो काम करते हैं ये ध्यान में रख के करते हैं, उस काम से हमारा जो प्लेजर है वो मैक्सिमाइज होना चाहिए और जो पेन है वो मिनिमम होनी चाहिए। दैट मीन्स अपने प्लेजर को अटेन करने के लिए हम वो काम करते हैं, फाइन। आगे देखो इन्होंने हमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट कही थी, वैल्यू कंसेंसस की और institutional pattern of values, basically same ही चीज़ है। और इन्होंने एक मोटिवेशनल प्रॉब्लम कहा था, वो स्लाइड में शायद मिस आउट हो गया, वो आप खुद लिख लेना, मोटिवेशनल प्रॉब्लम, ठीक है। तो इन्होंने कहा था इंडिविजुअल को क्या मोटिवेट करता है to obey the rules of the society और अपनी कमिटमेंट पूरी करना टुवर्ड्स द सोसाइटी। कोई एक फैक्टर होना चाहिए ना, जैसे कुछ थियरीज थियरिस्ट का बोलना था वो फैक्टर है फेयर, कि अगर उनको फेयर होता है, अगर सोसाइटी में वो कुछ गलत करेंगे तो उनको पनिशमेंट मिलेगी, वो कॉन्सिक्वेंसेस के फेयर से वो मेंटेन करते हैं सोसाइटी के नॉर्म्स या ओबे करते हैं रूल्स। पर इनका कहना था नहीं, एक्चुअली सोसाइटी में वैल्यू कंसेंसस होता है और हम उन वैल्यूज को इंस्टीट्यूशनलाइज करते हैं। इसमें इनने बात की थी रोल्स की। फॉर एग्जाम्पल आपको पता है कि जो आपके फादर हैं वो आपसे एक पर्टिकुलर तरीके से बात करते हैं, ठीक है, तो इस बात पे आप अग्री भी करते हो, अगर आपको बीच में डांट भी पड़ेगी आपको पता है कि हाँ पापा का यही रोल है, वो ऐसे ही बात करेंगे, तो ये काइंड ऑफ अग्रीड वैल्यू है आपके फादर की बिहेवियर की, ठीक है। और आपकी मदर का एक तरीका होता है, जैसे माँ यूजुअली काफ़ी प्यार लाड से मेरा गुच्चू पुच्चू करके बच्चे से बात करती है और इस पे की अग्रीड वैल्यू है। अगर आपके फादर ऐसे बात करना शुरू हो जाए तो आपको थोड़ा ऑकवर्ड लगेगा कि ये कैसे बात करें, ठीक है, क्योंकि आपकी जैसे मामा बात करती है उस पे वो पैटर्न ऑफ वैल्यूज, उस रोल को इंस्टीट्यूशनलाइज किया गया है सोसाइटी में, वो आपने इम्बाइब किया गया है, तो आपको वो नॉर्मल लगती है वो चीज़। तो ये वैल्यू कंसेंसस इंपॉर्टेंट है बच्चों लोगों को ओबे करने के लिए रूल्स ऑफ सोसाइटी, क्योंकि उन, अ, रूल्स पे सारे अग्री करते हैं। Fine. Motivation problem is your second, uh, thing जो, uh, जिसकी वजह से आप ओबे करते हो रूल्स ऑफ सोसाइटी। ये क्या कहता है कि अगर इनकम्पैटिबिलिटी होती है बिटवीन आपके सोशल सिस्टम की या सोसाइटी की नीड्स की और आपके इंडिविजुअल नीड्स की, कुछ इनकम्पैटिबिलिटी आएगी सोसाइटी में, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे, इस प्रॉब्लम को हम मोटिवेशन प्रॉब्लम बोलते हैं। इसको डील कैसे करते हैं कि आपको इंपॉर्टेंस देनी होगी इंडिविजुअल नीड्स को भी और सिर्फ हमेशा सोसाइटल नीड्स की बात आपको नहीं करनी होगी, ठीक है। तो ये, आ, कुछ चीज़ें जो इसमें बताई गई थी वैल्यू कंसेंसस में एंड मोटिवेशनल प्रॉब्लम, ये दो चीज़ें हैं जिनकी वजह से आप क्या करते हो, आप ओबे कर पाते हो सोसाइटी के रूल्स वगैरह। तो ये मैं यहाँ पे थोड़ा रब कर लेती हूँ, स्लाइड को फिर से क्लियर करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, इसको मैं सेव कर देती हूँ। फाइन, तो आगे चलते हैं। ये आपका सोशल एक्शन हो गया। हाँ, तो इन्होंने क्या कहा था हमें आगे कि देखो हम कोई भी एक्शन अगर परफॉर्म करें तो वो किसी चीज़ से इन्फ्लुएंस्ड होना चाहिए। हम वो एक्शन क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे हमारी कोई मोटिवेशन, कोई ओरिएंटेशन होनी चाहिए। इन्होंने कहा था कोई भी एक्शन परफॉर्म करने के लिए एक्चुअली वो दो चीज़ों से, दो फैक्टर्स से इन्फ्लुएंस्ड होता है। दो फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं आपके सोशल एक्शन को। First is your motivational orientation, second is your value orientation, ठीक है। इसके लिए हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। देखो मोटिवेशनल ओरिएंटेशन क्या होता है। मोटिवेशनल ओरिएंटेशन ये रिप्रेजेंट करता है personal condition of the actor, personal condition of the actor. That means ये आपकी मर्जी है, ठीक है। अगर आप मोटिवेटेड हो, आपकी पर्सनल वैल्यू के अकॉर्डिंग आप सोशल एक्ट कर रहे हो, that is your motivational orientation. Value orientation is अगर आप सोशल एक्ट कर रहे हो नॉर्म्स एंड वैल्यूज जो सोसाइटी की हैं उनको दिमाग में रख के, norms and values of society उनको दिमाग में रख के अगर आप कोई एक्ट कर रहे हो, उसको हम क्या बोलते हैं, वैल्यू ओरिएंटेशन, ठीक है। अब ये अलग-अलग टाइप्स का होता है। मोटिवेशनल ओरिएंटेशन जो, अ, इन्फ्लुएंस्ड होता है वो तीन चीज़ों से इन्फ्लुएंस्ड होता है, या आप बोल सकते हो मोटिवेशनल ओरिएंटेशन जो personal condition of the actor है वो इफेक्ट होता है तीन चीज़ों से। First is one your cognitive, second one is your cathectic, जिसको हम इमोशनल रिस्पॉन्स भी बोलते हैं, emotional, and third one is your evaluative needs.
देखो इसकी एग्जांपल ignou नोट्स पे काफी अच्छी दी हुई है कि फॉर एग्जांपल आप क्या करते हो, कोई अगर लेडी है वो वेजिटेबल मार्केट जाती है कुछ वेजिटेबल्स लेने के लिए, ठीक है, तो पहले कॉग्निटिव, अगर उनका जो एक्शन है वो कॉग्निटिव चीज से इफेक्टेड होगा, कॉग्निटिव मीन्स इंटेलेक्चुअल एस्पेक्ट, तो वो क्या करेंगे, वो सारी सब्जियाँ देखेंगी किसमें कितनी कैलोरीज है, आपके बच्चे के लिए कौन सी सब्जी सही रहेगी, आपके लिए सब्जी कौन सी सही रहेगी, तो सारी जो इंटेलेक्चुअल रिलेटेड चीजें हैं वो इफेक्ट होगा बाय कॉग्निटिव, ठीक है, कॉग्निटिव, अ, उसका पार्ट आएगा। कॉग्निटिव रिस्पॉन्स, कथेक्टिव रिस्पॉन्स होगा ये emotional response of an individual. अगर उसको पता है, अ, लेडी को पता है कि ऑल्दो इसकी कैलोरीज, इसका जो न्यूट्रिशनल काउंट है ज्यादा नहीं है, लेकिन उनको भिंडी पसंद है, अब वो क्या करे, उनको पसंद है भिंडी, अब वो न्यूट्रिशनल अगर नहीं भी है लेकिन वो यही लेना चाहेंगे, that means वो इमोशनल रिस्पॉन्स, अ, से अपना एक्शन कर रही है। और evaluative needs of an individual, अब वो क्या करती है, वो देखती है कि वो कितना एफर्ट कर पाएँगी, वो क्या उनके पास इतने पैसे हैं खरीदने के लिए, उनके लिए क्या बेटर रहेगा, कौन सी सब्जी, अ, जो है वो दो तीन दिन तक वो फिर स्टोर कर पाएँगी, कौन सी नहीं कर पाएँगी, तो वो सारा किसमें आएगा, इवैल्यूएटिव नीड्स में, जिसमें वो अपने सारे जो उनके पास ऑप्शंस है उनको इवैल्यूएट करेगी। तो ये सोशल एक्शन इफेक्ट होगा तीन चीजों से, cognitive response, affective and evaluative needs, ठीक है। ये था आपका motivational orientation. Second is a value orientation. अगर कोई भी एक्शन हम करेंगे दिमाग में रखे कि norms and values of society को दिमाग में रख के एक्शन करेंगे तो वो वॉलंटरी वैल्यू ओरिएंटेशन की तरफ जाता है, ठीक है। ये अगेन तीन टाइप्स का होता है। First is your cognition, second is your appreciation and third is your moral. अब इसको समझने के लिए हम क्या समझ, अ, देखते हैं, हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, अ, वेट, हम एक एग्जाम्पल लेंगे किसी एक ऑर्गेनाइजेशन की, ठीक है, एक छोटे लेवल पे एग्जाम्पल लेंगे, then वही चीज़ें आपको सोसाइटी में भी अगर आप इम्प्लीमेंट करोगे तो आपको अपने आंसर्स मिल जाएँगे, ठीक। कहाँ गया ये, हो गया। एक ऑर्गेनाइजेशन में अगर आपको कोई प्रोजेक्ट मिला है, ठीक है, कोई आपको चैलेंजिंग प्रोजेक्ट मिला है, वो प्रोजेक्ट पहले आप क्या करोगे, उस प्रोजेक्ट का प्रीवियस जितना उस पर काम हुआ है वो चीज़ देखोगे, ठीक है, डेटा देखोगे, प्रॉफिट कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस, वो सारी चीज़ें करोगे, तो वो आपका कॉग्निशन एस्पेक्ट आ जाएगा, वो आपका इंटेलेक्चुअल में फॉल करता है। सेकेंड is appreciative, ठीक है, एप्रिशिएटिव में क्या आएगा, एप्रिसिएशन में कि आप अपने कलीग्स के साथ कैसे हो, उन किससे कैसे काम कर, बेसिकली आपका कंडक्ट कैसा है, कलीग से कैसे काम करवा रहे हो आप, ठीक है, आप एज ए लीडर कैसे हो, आप कौन-कौन सी चीज़ें कंसिडर कर रहे हो, फाइन, आपका कोऑर्डिनेशन फैक्टर कैसा है, वो सारी चीज़ें एप्रिसिएशन में आएँगी। एंड मॉरल is your, आप कौन सा वे चूज करते हो अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के लिए, क्या वो मॉरली करेक्ट है, क्या वो सोसाइटी के हिसाब आपके, चलो हम अभी ऑर्गेनाइजेशन की एग्जांपल ले रहे हैं, क्या वो ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से मॉरल है या इमोरल है? ऐसा तो नहीं जाके आपको कोई प्रोजेक्ट बनाना है, आप किसी दूसरी कंपनी का डेटा चोरी कर रहे हो तो वो इमोरल आ जाएगा according to the policy of the company. तो आपको मो-, जो आप, आप वे चूज कर रहे हो, जो आपका मेथड है, क्या वो मॉरली करेक्ट है या मॉरली इनकरेक्ट है या वो इमोरल मेथड है, ठीक है। वो सारी चीजें आपके मॉरल में आएँगी। सोसाइटी को जो मॉरल या इमोरल लगता है वो आपका थर्ड वाला कंपोनेंट है, ठीक है। ये हो गया आपका social action. Motivation orientation, value orientation clear है। ये इसके टाइप्स हैं कॉग्निटिव, कैथेक्टिव, इवैल्यूएटिव, एंड ये इसके टाइप्स हैं cognition, appreciation and moral. Three types of action इन्होंने हमें दिए थे, इंस्ट्रूमेंटल, एक्सप्रेसिव एंड मॉरल। इसको आप ईएमआई करके भी याद रख सकते हो शॉर्ट में। इंस्ट्रूमेंटल जो है, आ, आपका, देखो वेबर ने जो टाइप्स ऑफ एक्शन दिए थे उससे आप इसको रिलेट कर सकते हो। वेबर का जो ज़्वेक रैशनल था, ज़्वेक रैशनल, वो पार्सन्स का इंस्ट्रूमेंटल है। That means जिसमें जो गोल्स होते हैं और वैल्यूज होते हैं दोनों लॉजिकली डिसाइडेड होते हैं, ठीक है, लॉजिकली डिसाइड होते हैं। जैसे आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हो, एक लॉजिकल गोल है आपका, उसके लिए आप मीन्स कौन से यूज करते हो, लॉजिकल मीन्स। आप पढ़ाई करते हो, स्टडी करते हो, ट्यूशन जाते हो, यूट्यूब पे वीडियोस देखते हो, ठीक है, उससे आप ये अपना गोल अचीव करते हो। एक्सप्रेसिव है आपका जो उन्होंने इफेक्टिव कहा था, ठीक है, जो आपका आउट ऑफ, uh, लव या किसी फेयर, uh, आपके इमोशन से जनरेट होता है कोई एक्शन, वो इमोशन फेयर का हो सकता है, लव का हो सकता है, हेट का हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर एक मामा देखती है छोटा बेबी उसका जल्दी जा रहा है, वो किसी गर्म चीज़ की तरफ जाता है, ठीक है, या एकदम से कोई ऐसा एक्शन करता है, वो डर जाती है मामा, लेकिन उनका रिस्पॉन्स कैसा निकलता है, वो बेटे को चांटा मारती हैं, अपने बच्ची को चांटा मारती हैं। बेसिकली वो गुस्से वाला चांटा नहीं होता है, वो आउट ऑफ फेयर उनका वो, अ, जो एक्शन है वो जनरेट होता है, वो एक्सप्रेसिव वाली कैटेगरी में फॉल, हाँ एक्सप्रेसिव वाली कैटेगरी में फॉल करता है। Third one is your moral. Moral में आप कौन से बच गए, अ, वेबर के? ज़्वेक रैशनल भी हो गया, इफेक्टिव भी हो गया। तो मॉरल में हो गया जो वेबर ने कहा था ट्रेडिशनल एंड वर्ट रैशनल के बारे में। ट्रेडिशनल क्या होता है, वो एक्शन जो कहाँ से जनरेट होता है, आपके traditional norms, values, beliefs, belief से, ठीक है, जैसे आपके रिलीजियस बिलीफ्स वगैरह। वर्ट रैशनल क्या है आपका, जिसमें आपके जो गोल्स होते हैं वो डिसाइड कौन करता है, वो गोल्स, वो गोल्स आपके डिसाइड होते हैं by the values of the society, ठीक है, वैल्यूज ऑफ सोसाइटी। लेकिन उसके लिए जो आप मीन्स यूज करते हो उन गोल्स को अचीव करने के लिए, वो रैशनल एंड लॉजिकल होते हैं, रैशनल एंड लॉजिकल, ठीक है। अब इसका क्या मतलब हुआ, इसके लिए हमने कौन सी एग्जाम्पल ली थी, ये सारी चीजें मैं इसलिए जल्दी बोल रही हूँ क्योंकि हमने ऑलरेडी वेबर में कवर करी है। उसके लिए हमने एग्जाम्पल ली थी एक सोल्जर की। सोल्जर क्या करता है, वो जाके अपने नेशन को प्रोटेक्ट करता है। तो ये जो गोल है नेशन को प्रोटेक्ट करना, ये आप बोल सकते हो कहीं ना कहीं वैल्यू ऑफ सोसाइटी से रिलेटेड है, जो वैल्यू करता है नेशन को, नेशन को प्रायोरिटी देता है, फाइन। तो उसके लिए वो क्या करते हैं नेशन को, अ, प्रोटेक्ट करने के लिए, वो जाके गन उठा के क्रिमिनल्स को मारना शुरू नहीं करते, वो एक एग्जाम क्वालिफाई करते हैं और, अ, एक ट्रेनिंग लेते हैं, उसके बाद वो एज एन ऑफिशियल अपॉइंट होके अपना काम करते हैं, ठीक है। तो आप बोल सकते हो ये सारे मीन्स उन्होंने जो चूज किए हैं वो रैशनली डिसाइडेड मीन्स हैं, और जो गोल्स थे वो कहाँ से आए थे, आपके वैल्यू से। तो इनको हम वर्ट रैशनल एक्शन बोलते हैं, जो, अ, इसके अकॉर्डिंग क्या था आपका मॉरल एक्शन, ठीक है। उस आगे देखते हैं इनका नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है सोशल सिस्टम का। तो सोशल सिस्टम में इनने क्या कहा था पहले, इन्होंने कहा था जो आप एक्शंस परफॉर्म करते हो, जो एक्शंस आप परफॉर्म कर रहे हो ये आइसोलेशन में नहीं होते हैं, ये कॉन्स्टेलेशंस में आप परफॉर्म करते हो, ठीक है, कॉन्स्टेलेशंस में। और ये किस पे बेसिस होते हैं, ये कुछ रोल इंटरैक्शंस पे बेस होता है, इंस्टीट्यूशनलाइज्ड रोल इंटरैक्शंस पे, और उसको इन्होंने कहा था सोशल सिस्टम्स। इसमें आप कंफ्यूज नहीं हो जाना, ये हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो सोशल सिस्टम से पहले इनका हम एक जो इन्हें अपना एक थियरी दी थी, जिसको जिन्हें ग्रैंड फ्रेमवर्क दिया था एक्शन सिस्टम्स का, पहले हम वो देखते हैं, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। वेट कहाँ गया, हम्म, इन्होंने एक बड़ी, अ, हमें एक ग्रैंड फ्रेमवर्क दिया था एक्शन सिस्टम्स का, जिनमें इन्होंने कहा था कुछ सिस्टम लेवल्स होती हैं सोसाइटी की। फाइन, ये जो सिस्टम लेवल्स हैं उनको आप मान सकते हो ये बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं सोसाइटी के, बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं that hold the society together, that hold the society together. उसको हम इस डायग्राम से रिप्रेजेंट करते हैं। ये कल्चर है आपका, कल्चरल सिस्टम, ये सी फॉर कल्चर, ठीक है, कल्चरल सिस्टम। ये है आपका सोशल सिस्टम। तो that mean जो सोशल सिस्टम है वो बेसिकली इनके जो ग्रैंड फ्रेमवर्क है, ग्रैंड एक्शन सिस्टम्स, उसका एक पार्ट है, ठीक है, सोशल सिस्टम। ये पी है आपका personality system, personality system, and this is your organismic system O. तो सी एस पी ओ करके आप इसको याद रखोगे, ऑर्गेनिज्मिक सिस्टम। ये बेसिकली बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं जो किसी भी सिस्टम को, सोसाइटी को एक साथ यूनाइट करके रखते हैं, होल्ड करके रखते हैं। पहला देखते हैं culture system. Culture system basically culture में आपके क्या आता है, आपकी लैंग्वेज, नॉर्म्स, वैल्यूज, ये इन चीज़ों से इन्फ्लुएंस है आपका कल्चर सिस्टम। तो आप इसको बोल सकते हो स्टोर हाउस ऑफ इंफॉर्मेशन है, जो सारी इंफॉर्मेशन आती है सोसाइटी की वो कहाँ से आती है, कल्चर सिस्टम से आती है। Second is your personality system. अब याद करो मैंने जहाँ पे स्टार्टिंग में कहा था कि वो क्यों ओबे करते हैं रूल्स, मोटिवेशनल प्रॉब्लम उसका एक कंपोनेंट था। मोटिवेशनल प्रॉब्लम में क्या था, आपको इंडिविजुअल नीड्स का भी ध्यान देना होता है। तो पर्सनालिटी सिस्टम में बेसिकली क्या है, यूनिट ऑफ एनालिसिस जो है वो इंडिविजुअल है। इसमें जो इंडिविजुअल की मोटिवेशन है, इंडिविजुअल का अपना ग्रेटिफिकेशन है, ग्रेटिफिकेशन भी इंपॉर्टेंट, आ, आप एक कीवर्ड बोल सकते हो इनका, जो आप कहीं हो सकता है एग्जाम में आए तो आपको क्लिक हो जाएगा। इंडिविजुअल जो काम करता है अपने सेल्फ ग्रेटिफिकेशन के लिए करता है। इसमें इंडिविजुअल के एटीट्यूड्स, इंडिविजुअल किस चीज से मोटिवेटेड है कोई भी एक्शन परफॉर्म करने के लिए, इंडिविजुअल की मोटिवेशन, वो सारी चीजें आ जाती हैं।
Third is your social system. Social system basically आपका किस पे बेस्ड है? आपके रोल इंटरैक्शंस पे। ये क्यों चलता है? क्योंकि कोई रोल्स हैं जिन पे वैल्यू कंसेंसस है, एक पैटर्न ऑफ इंटरैक्शन जो सारे अग्री करते हैं। और ये जो सोशल, जैसे क्या हुआ, मैंने आपको पहले भी एग्जांपल दी, फादर का एक रोल है वो सारे एक्सेप्ट कर रहे हैं, मदर का एक रोल है वो सारे एक्सेप्ट कर रहे हैं। अगर मैं एज अ टीचर यहाँ पे आऊँ और यहाँ पे वीडियो ऑन करके गाना गाना शुरू कर दूँ तो आप ये वीडियो नहीं देखोगे आगे, क्योंकि मैं उस रोल को फुलफिल नहीं कर रही हूँ that I am meant to be, जो आप मुझसे एक्सपेक्ट कर रहे हो, ठीक है। तो अगर मैं वो काम सही से नहीं करूँ या आप एज अ स्टूडेंट अगर अपना रोल परफॉर्म नहीं करोगे तो ये जो क्लासरूम है हमारा एक छोटा सिस्टम आप मान लो इसको क्लासरूम को, तो ये एग्जिस्ट नहीं करेगा अगर हर कोई अपना रोल परफॉर्म ना करे। वही बातें इनने किसमें कही थी? सोशल सिस्टम में। अब देखो इन्होंने सोशल सिस्टम्स के फर्दर हमें सब सिस्टम्स दिए थे, चार सब सिस्टम जो हम एजिल मॉडल में एक्सप्लेन करते हैं, लेकिन उससे पहले कुछ और बातें हम देखते हैं। इन्होंने कहा था किसी भी सिस्टम को अगर सर्वाइव करना है, बेसिकली इन्होंने पहले एक एंगल देखा था सिर्फ सिस्टम का। इन्होंने कहा था सिस्टम सर्वाइव करता है अपने स्ट्रक्चर से, क्योंकि उसके स्ट्रक्चर में एक फीडबैक जनरेट करने का मैकेनिज्म है, फीडबैक जनरेट करने का मैकेनिज्म है जिससे वो इक्विलिब्रियम मेंटेन करता है, इक्विलिब्रियम मेंटेनेंस जिससे होती है, ठीक है। इसको हम एग्जाम्पल लेके बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल इंटरनेट है आपके पास, इंटरनेट के आने से क्या हुआ? क्राइम्स बढ़ गए, साइबर क्राइम्स बढ़ गए। तो अगर इस सिस्टम का स्ट्रक्चर में फीडबैक जनरेट करना और इक्विलिब्रियम मेंटेन करने का फैक्टर नहीं होता तो ये जो सिस्टम है यहाँ पे एग्जाम्पल इंटरनेट, ये क्रम्बल हो जाता। तो बेसिकली क्या हो रहा है यहाँ पे फीडबैक जनरेट हो जाता है कि कुछ गड़बड़ चल रही है, एक फीडबैक जनरेट हुआ, ठीक है। उससे क्या हो गया, आगे अब इसको करेक्ट करने के लिए स्ट्रक्चर में कुछ चीजें हैं, हम क्या लेके आए, साइबर लॉज आ गए। साइबर लॉज आ गए तो आपके पास एक मॉडिफाइड इंटरनेट की शेप में एक चीज आ गई जिसको आप बोल सकते हो एक नया इक्विलिब्रियम आ गया। इसने क्या किया, अब इंटरनेट एज ए होल जो है वो स्टैंड रहा अपनी जो पोजीशन पे, उसी पोजीशन पे स्टैंड रहा वो, और उसने क्रम्बल नहीं किया। उनका ये मानना था कि जो सिस्टम है वो सर्वाइव करता है क्योंकि उसका स्ट्रक्चर ऐसा बना हुआ है कि वो फीडबैक जनरेट कर सकता है, जिसकी वजह से उनका जो इक्विलिब्रियम है वो मेंटेन रहता है। तो इसको इन्होंने एक टर्म दिया था मैकेनिज्म इक्विलिब्रियम फेज, ठीक है, ये आगे स्लाइड में लिखा हुआ है मैकेनिज्म इक्विलिब्रियम फेज। उसके बाद इन्होंने कहा कि नहीं, फिर उन्होंने इसमें थोड़ा ऐड किया, उन्होंने कहा क्योंकि स्ट्रक्चरल फंक्शनलिस्ट भी थे, ठीक है, तो इन्होंने सिर्फ स्ट्रक्चर की बात नहीं की, इन्हें फंक्शन की बात भी की। इन्हें कहा नहीं, हर सिस्टम के कुछ फंक्शनल प्री रिक्विजिट्स होते हैं, फंक्शनल प्री रिक्विजिट्स जो परफॉर्म करता है जरूरी, ठीक है, वो फंक्शनल प्री रिक्विजिट्स परफॉर्म करना जरूरी है for the maintenance of the system as a whole. That means पहले इन्होंने क्या कहा, सिस्टम कैसे सर्वाइव करता है अपने स्ट्रक्चर से, बाद में इन्होंने कहा नहीं, सिस्टम कोई इंपॉर्टेंट फंक्शंस भी परफॉर्म करता है और उस फंक्शंस की परफॉर्मेंस काफी जरूरी है अगर सिस्टम को खुद को मेंटेन रखना है। फाइन, तो स्ट्रक्चर से भी मेंटेन रखता है एंड देन वो ऐसे फंक्शन परफॉर्म करता है जिसकी वजह से सिस्टम जो है वो मेंटेन रहता है। तो वो जो फंक्शनल प्री रिक्विजिट्स है उसमें इन्होंने चार सब टाइप से सब सिस्टम्स आप बोलो दिए थे सोशल सिस्टम्स के, जिनको हम जानते हैं by the name of agile, agil model. इसमें ए है फॉर अडेप्टेशन, ठीक है। अडेप्टेशन क्या कहता है, बेसिकली हम क्या करते हैं, कोई भी सिस्टम को सर्वाइव करने के लिए उसमें कैपेबिलिटी होनी चाहिए अडेप्ट करने की टू द रिसोर्सेज। वो रिसोर्सेज कौन से हो गए, उसके लैंड वगैरह नेचुरल रिसोर्सेज के फॉर्म में, तो वो कौन हेल्प करवाता है उसको, वो इंस्टीट्यूशन इकोनॉमी का, ठीक है, लैंड या बाकी resources, water etcetera. Second is a goal. अब गोल में कौन से वाले फंक्शंस है, फॉर एग्जांपल पहले आ, किसी भी सिस्टम को सर्वाइव करने के लिए उसको कुछ गोल्स अपने डिटरमिन करने होते हैं कि वो क्या गोल्स परफॉर्म करेगा, वो गोल्स फिर किस तरीके से परफॉर्म करेगा, वे उसके लिए उसको मोबिलाइज करना होता है इंडिविजुअल्स को जिनके लिए वो गोल परफॉर्म करना चाहता है। तो ये सारी चीजें हमें कौन हेल्प करता है, गवर्नमेंट। तो ये पॉलिटी वाला कंपोनेंट इसका आ जाता है, पॉलिटी वाला पार्ट। फॉर एग्जाम्पल गवर्नमेंट कोई स्कीम लेके आती है तो डिटरमिन करती है पहले क्या गोल है, कितना परसेंटेज उसको अचीव करना है, किस तरीके से वो अचीव करेंगे, बेनिफिशरीज कौन है, फिर उनको मोबिलाइज करना towards the achievement of goal, वो सारा काम करना वो कौन करेगा, आपका government. Third is your integration. अगर सिस्टम में कोई भी कॉन्फ्लिक्ट अराइज होता है तो वो कौन वो उसमें एक रेजोल्यूशन मैकेनिज्म होना चाहिए जो वो इंटीग्रेट करवाए उस सिस्टम को, जो फॉर एग्जांपल आपका कल्चर करता है, आइडियोलॉजी, रिलीजन वगैरह। तो ये बेसिकली क्या करते हैं, एक म्यूचुअल एडजस्टमेंट बताते हैं आपको कैसे होगी म्यूचुअल एडजस्टमेंट, या आपको कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, ठीक है। And fourth one is your latency. इसके दो कंपोनेंट्स है लेटेंसी के, एक है आपका पैटर्न मेंटेनेंस। पैटर्न मेंटेनेंस क्या होता है basically, pattern maintenance is your conformity to the norms and values, ठीक है, जिसमें हम बोलते हैं वो कौन करवाता है आपको conform to the norms and values of society, जिसमें आपका सोशलाइजेशन प्रोसेस आता है।
Socialization process. Second is your tension management. तो इनका ये मानना था कि जो हर सिस्टम है उसके अंदर अपना एक टेंशन मैनेजमेंट करने का जरिया होना चाहिए, और वो टेंशन मैनेज कैसे, फॉर एग्जांपल सोसाइटी के अंदर टेंशन मैनेजमेंट कैसे होती है, थ्रू फैमिली या कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, आप ये भी बोल सकते हो। जो इंटीग्रेशन है ये सिस्टम्स आपस में कैसे सही से रहेंगे उसको, उसकी म्यूचुअल एडजस्टमेंट और इंटीग्रेशन की बात करता है। और ये जो टेंशन मैनेजमेंट है ये एक इंडिविजुअल या इंटरनल लेवल पे बोलता है टेंशन कैसे मैनेज होंगे। तो इनका मानना है हर सिस्टम में इंटरनली भी टेंशन मैनेजमेंट करने की चीजें होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल एक सोसाइटी में एक फैमिली जो है वो टेंशन मैनेजमेंट का रोल प्ले करती है, तो इसको इनका मॉडल बोला जाता है, that is agile model. Adaptation, goal attainment, integration, latency. ये क्या है? ये फंक्शनल प्री रिक्विजिट्स हैं जो इंपॉर्टेंट है for the survival of the system. System कैसे सर्वाइव करता है? पहले इन्होंने कहा था मैकेनिज्म इक्विलिब्रियम फेज दिया था, जिसमें इन्होंने कहा था उसमें उसके स्ट्रक्चर में फीडबैक जनरेट होता है और वो फीडबैक, अ, ऐसे जनरेट होता है कि एक नया इक्विलिब्रियम आ जाता है, that means equilibrium as a whole जो है वो मेंटेन रहता है। फिर उन्होंने कहा कि सिर्फ स्ट्रक्चर ही नहीं, पहले इन्होंने बात की स्ट्रक्चर की, सेकेंडली इन्होंने कहा सिर्फ स्ट्रक्चर ही नहीं, सिस्टम को कुछ फंक्शंस भी परफॉर्म करने होते हैं ताकि वो सर्वाइव कर सके। कुछ फंक्शनल प्री रिक्विजिट्स इंपॉर्टेंट है for the survival of the system. वो फंक्शनल प्री रिक्विजिट्स इन्होंने फोर, अ, वेज में आपको कही थे क्या क्या फंक्शंस है वो अडेप्टेशन के, गोल अटेनमेंट के, इंटीग्रेशन के एंड लेटेंसी के। ठीक है, ये इनका एजिल मॉडल था। हम कहाँ थे अभी? सोशल सिस्टम पे, ये हो गया क्लियर। तो सोशल सिस्टम बेसिकली क्या है, जो इनका वो सी एस पी ओ वाली स्कीम है, कल्चरल, पर्सनैलिटी, ऑर्गेनिज्मिक और सोशल सिस्टम, अ, उसका एक सब सिस्टम है। उसके जो बड़ा इन्होंने एक्शन सिस्टम का अपना ग्रैंड फ्रेमवर्क दिया था एक्शन सिस्टम्स का, तो ये जो सोशल सिस्टम है उसकी, उसका एक सब पार्ट है। फाइन। फिर सो, जो सोशल सिस्टम है इसके अगेन सब सिस्टम्स चार है, वो कौन कौन से आपके एजिल मॉडल के थ्रू जो एक्सप्लेन किया अभी। फाइन। फिर आगे आ जाता है इनका साइबरनेटिक हायरार्की ऑफ कंट्रोल। ये बेसिकली कुछ नहीं है, मैंने आपको पहले भी कहा जो कल्चर है वो उसको आप स्टोर हाउस ऑफ इंफॉर्मेशन भी बोल सकते हो। तो इन्फॉर्मेशन कहाँ से फ्लो करती है? कल्चर से आपके सोशल सिस्टम, फिर आपकी पर्सनैलिटी के पास आती है और लास्ट में ऑर्गेनिज्मिक। और जो ऑर्गेनिज, अच्छा ऑर्गेनिज्मिक हमने अभी डिस्कस नहीं किया है, वेट पहले हम वो डिस्कस करते हैं। ये है आपका लेटेंसी। हाँ, तो हमारा कल्चर भी हो गया, सी हो गया हमारा, एस भी हमने डिस्कस कर लिया, पर्सनैलिटी सिस्टम भी किया, organismic system. Organismic system again इनका जो बायोलॉजी वाला कंपोनेंट है उससे रिलेटेड है कि कोई भी, अ, काम करने के लिए आपको एनर्जी चाहिए होती है, वो एनर्जी आपको आपकी बॉडी देती है। तो इस ऑर्गेनिज्मिक सिस्टम में इन्होंने फिजिकल बॉडी की बात कही है।
देखो ये आप ऐसे भी समझ सकते हो, कोई अगर स्पेशली एबल्ड है, कोई व्हील चेयर बेड रिडन इंसान है जो उसका अ, कोई स्पेशली एबल्ड अगर है, उसका जो नजरिया है दुनिया को देखने का, सोसाइटी को देखने का, उसका जो कंडक्ट है सोसाइटी के साथ या सोसाइटी का कंडक्ट जो है उसके साथ, वो काफी डिफरेंट होगा जो हमारा है, ठीक है। हम सोसाइटी को किस नजरिए से देखते हैं वो काफी डिफरेंट होगा उस इंसान से जो काफी सालों से बेड रिडन है या किसी बीमारी का शिकार है, ठीक है। वो सोसाइटी को एक अलग नजर से देखता है। तो ये इन्होंने किसमें कहा था, ऑर्गेनिज्मिक सिस्टम में। तो स्टोर हाउस ऑफ एनर्जी आपको है जहाँ से आपको एनर्जी मिलती है, फाइन। इसमें कुछ ज्यादा खास है नहीं क्योंकि आपको ये मैंने बायोलॉजी का बात, सोशल बायोलॉजी या मेडिकल सोशियोलॉजी वाला कॉन्सेप्ट इन्होंने साथ साथ चलाया था। तो ये हो गया आपका, अ, कल्चरल सिस्टम, वहाँ से आपकी इंफॉर्मेशन फ्लो करेगी। और ये जो ऑर्गेनिज्मिक सिस्टम है यहाँ से क्या फ्लो करेगा आपका एनर्जी। इसको इन्होंने कहा था साइबरनेटिक हायरार्की ऑफ कंट्रोल। ये हो गया आपके ये, हाँ, then motivation orientation and all, mechanism equilibrium phase, ठीक है। इसमें मैंने क्या कहा था, फीडबैक जनरेट वाली बात कही थी। एक हम न्यू इक्विलिब्रियम में आ जाते हैं जिसको इन्होंने कहा था मूविंग इक्विलिब्रियम। फिर इन्होंने कहा था नहीं, हमें रिक्विजिट फंक्शनल फेज भी चाहिए, that means कोई फंक्शनल प्री रिक्विजिट चाहिए वो सिस्ट-, अ, परफॉर्म करने के लिए, सिस्टम जो परफॉर्म करेगा ताकि सिस्टम सर्वाइव करे, जिनको इन्हें एक्सप्लेन किया था अपने एजिल मॉडल से। फिर साइबरनेटिक हायरार्की ऑफ कंट्रोल ये भी हो गया। आइसोलेटेड न्यूक्लियर फैमिली की इन्हें बात कही थी और कहा था जो न्यूक्लियर फैमिली है वो इस तरीके की बनी होती है, it is a fit to the industrial society. इन्होंने variable sum power, medical sociology और होमोस्टेसिस, होमोस्टेसिस आपका इक्विलिब्रियम से रिलेटेड है। मेडिकल सोशियोलॉजी आपका मैंने बोला कि इन्हें बायो की बातें काफी जगह की थी। वेरिएबल सम पावर बेसिकली दो कॉन्सेप्ट्स हैं पावर के रिलेटेड। एक आपका कांस्टेंट सम पावर है, कांस्टेंट सम पावर या इसको जीरो सम पावर भी बोलते हैं, जो वेबर ने दिया था। इनका मानना था कि अगर एक इंडिविजुअल के पास पावर है, वो पावर है at the cost of other individual, cost of other individual. That means अगर मेरे पास पावर है तो मैं एक कैटेगरी में आ गई, पावरफुल कैटेगरी में, मेरे पास इसीलिए पावर है क्योंकि आप सब जो वीडियो देख रहे हो आपके पास वो पावर नहीं है। That means power जो है वो कांस्टेंट ही है, या मेरे पास होगा या आपके पास होगा। वेरिएबल सम पावर में पार्सन्स ने कहा था नहीं, एक टाइम पे एक से ज्यादा लोग भी पावर होल्ड कर सकते हैं, ठीक है। Second, I think this is last one, this is नहीं, उसके बाद सिक रोल है, ठीक है। Pattern variables इन्होंने क्या कहा था, बेसिकली इन्होंने कहा था जो कोई भी आप एक्शन परफॉर्म करते हो, जो इंडिविजुअल है, जो एक्टर है, वो कुछ डिलेमास फेस करता है जिनको इन्होंने पैटर्न वेरिएबल्स कहे थे। उसके बाद इन्होंने हमें सोल्यूशन दिए थे कि वो जो डिलेमा फेस करता है वो फिर उसको कैसे रिजॉल्व करता है उस डिलेमा को। तो उसके अकॉर्डिंग इन्होंने हमें, अ, जो जैसे वो रिजॉल्व करेगा उन डिलेमास को, उसके अकॉर्डिंग इन्होंने हमें पाँच कैटेगरीज दी थी। पहला था self orientation versus collective orientation. अगर आपके पास कोई भी ऐसा डिलेमा आता है।
जिसमें आपको ये सोचना है कि आपका जो डिसीजन है वो कलेक्टिव इंटरेस्ट के लिए होना चाहिए, सेल्फ इंटरेस्ट के लिए होना चाहिए। फाइन, अगर आप सेल्फ इंटरेस्ट सोचते हो तो आप सेल्फ ओरिएंटेशन में आते हो, अगर आप कलेक्टिव इंटरेस्ट का सोचते हो आप कलेक्टिव ओरिएंटेशन में आते हो। जो ट्रेडिशनल सोसाइटीज हैं वो क्या, वो कलेक्टिव सोसाइटीज होती हैं, ठीक है। मॉडर्न सोसाइटीज सेल्फ ओरिएंटेशन वाली हो गई। तो अगर आप ट्रेडिशनल सोसाइटी को बिलोंग करते हो, उस बिलीफ वैल्यूज को होल्ड करते हो, रिलीजियस पुरानी नॉर्म्स एंड वैल्यू सोसाइटी के, तो आप कलेक्टिव ओरिएंटेशन में हो। अगर आप मॉडर्न सोसाइटी, साइंटिफिक सोसाइटी की बात करो तो आप सेल्फ ओरिएंटेशन में हो। इफेक्टिविटी वर्सेस इफेक्टिव न्यूट्रलिटी, इसकी बेस्ट एग्जांपल है, अगर आपने मुन्ना भाई एमबीबीएस देखी होगी, जिसमें डॉक्टर बोलता है, डॉक्टर रस्थाना और अस्थाना समथिंग, अस्थाना आई गेस, हाँ, वो बोलता है कि मैंने इस हाथ ने कई सारे ऑपरेशंस किए हैं, लेकिन अगर मैं अपनी बेटी का ऑपरेशन करूंगा तो यह हाथ कांपेगा। दो कि वो नेगेटिव लाइट में दिखाया था, लेकिन वो बात बिल्कुल सही थी। डॉक्टर को इफेक्टिव न्यूट्रल होना पड़ता है, तभी वो अपना काम कर सकेगा। अगर कोई भी डॉक्टर ऐसा डिलेमा फेस करेगा कि वो अपने ही बच्चे की कुछ, अ, ट्रीटमेंट कर रहा है, उस टाइम पे उसको इफेक्टिव न्यूट्रल रहना पड़ेगा, क्योंकि इफेक्टिविटी रख के वो डिलेमा वो सॉल्व नहीं कर पाएगा। पार्टिकुलरिज्म वर्सेस यूनिवर्सलिज्म में होगा, अगर आप कैसे इवैल्यूएट करोगे वैल्यूज को, क्या वो ट्रेडिशन पे बेस्ड होती हैं वो वैल्यूज आपकी ट्रेडिशनल वैल्यूज हैं, या वो वैल्यूज आपकी मॉडर्न या रैशनल वैल्यू सिस्टम पे बेस्ड हैं, ठीक है। एस्क्रिप्शन वर्सेस अचीवमेंट, इसमें आप क्या कर सकते हो, अदर दूसरे लोगों को आप जज करते हो किसी सिचुएशन में, अगर आप बर्थ के बेसिस पे उनको जज कर रहे हो तो एस्क्रिप्शन में हो, अगर मेरिट बेस्ड सोसाइटी है या आप उनको अपने एट्रीब्यूट्स जो है अचीव्ड एट्रीब्यूट्स पे जज कर रहे हो तो आप अचीवमेंट वाली, अ, इसमें हो, कैटेगरी में हो। डिफ्यूजनेस वर्सेस स्पेसिफिसिटी, इसमें हम एग्जाम्पल लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप रूरल एरियाज में जाओगे किसी शॉप पे, तो वहां पे जो शॉपकीपर्स और क्लाइंट होते हैं, कस्टमर्स होते हैं, तो उनका जो रिलेशन होता है अपने, अ, शॉप ओनर से वो काफ़ी पर्सनल होता है। वो जाके घर की बातें भी कर, जैसे यूजुअली पुरानी मूवीज में दिखाते थे ना, चाय की टपरी या पान शॉप पे बैठ के बातें कर रहे हैं, वो घर की बातें भी करते थे, तो काफ़ी उनका जो रिलेशन था वो डिफ्यूज था। अब अगर आप मॉडर्न किसी मॉल में जाते हो, मॉडर्न सोसाइटीज में शॉप्स में जाते हो या मॉल्स में जाते हो, तो वहाँ जिनसे आप सामान खरीदते हो तो आपका क्या होता है, क-, अ, उनके साथ क्या रिलेशन होता है, एक स्पेसिफिक रिलेशन होता है कि आपको ये चीज़ इतने में, फॉर एग्जाम्पल 1500 की आप कोई शर्ट ले रहे हो तो ये चीज़ आपको इतने में चाहिए, बस यही आपका कॉन्टैक्ट होगा, कम्युनिकेशन होगा, और ज़्यादा कुछ नहीं होगा। पर रूरल एरियाज में क्या होता है, एक डिफ्यूजनेस होती है, आप जाके अपने घर की बातें वो सारा अपने दुख, अ, भी सारे इनको सुनाना शुरू कर देते हो शॉपकीपर्स को, तो वो इस वाला, वो ये वाला रिलेशन होता है। तो ये पैटर्न वेरिएबल्स के उन्होंने हमें 5 टाइप दिए थे, ठीक है। तो इस पे उन्होंने ये भी कहा था कि जो पार्सन्स ने अ, बात करी थी कि ये डिलेमास को आप रिजॉल्व करते हो बाय रोल इंस्टीट्यूशनलाइजेशन, कि आपने इम्बाइब किए हैं अपने अंदर वो रोल इंटरैक्शंस, रोल पैटर्न्स, ठीक है, एंड रोल इंटरनलाइजेशन।
Role institutionalisation mean society में वो रोल्स एक्सेप्टेड हैं, रोल इंटरनलाइजेशन कि आपने खुद से वो रोल्स एक्सेप्ट किए हैं, मींस आप भी वो चीज़ मानते हो, यहाँ पे आपने इंटरनल, अ, किया है, उन रोल्स को इम्बाइब किया है अपने अंदर, और यहाँ पे सोसाइटी की सोशलाइजेशन भी उन रोल्स पे जो है वो कंसेंसस होल्ड करते हैं। तो ये दो कीवर्ड्स भी जो है वो आप याद रखोगे। सिक रोल की इन्होंने बात की थी, बे-, बेसिकली इन्होंने क्या कहा था कि अगर आप सिक होते हो, आप प्रोडक्टिव मेंबर नहीं बनते हो सोसाइटी के, लेकिन सोसाइटी आपका, अ, उस टाइम पे ध्यान रख पाती है, सोसाइटी से आप ले रहे हो लेकिन सोसाइटी को कुछ दे नहीं रहे हो। तो यहाँ पे इन्हें कॉन्सेप्ट दिया था आप एक डिविएंट हो, तो लेकिन ये जो डिविएंस है ये, अ, डिविएंस एक्सेप्ट है सोसाइटी में, तो इसको सैंक्शन डिविएंस कहा था, ठीक है। ये कुछ इनका इंपॉर्टेंट, अ, वर्क्स आप याद रखो। थियरी ऑफ सोशल एक्शन, इसको आप टोसा करके भी याद रख सकते हो। Social system, essays in sociological theory towards a general TOSA, that means G for is, uh, general here, general theory of social action, systems of modern society, क्योंकि सिस्टम लेवल की बात इन्होंने की थी तो सिस्टम्स, अ, कीवर्ड से आपको याद आ जाएगा। अमेरिकन सोसाइटी मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था अमेरिकन थे तो अमेरिकन सोशियोलॉजी के लिए काफी काम किया था। फैमिली सोशलाइजेशन इंटरैक्शन प्रोसेस, तो रोल इंटरैक्शन की बात इनने करी थी, फैमिली को as a fit for industrial society कहा था, सोशलाइजेशन की बात इनने कही थी थ्रू रोल इंस्टीट्यूशनलाइजेशन। तो ये सारे कीवर्ड से आप, अ, इनके कीवर्ड से ही बुक्स के नाम आपको याद रह जाएँगे। तो this completes your lecture. Share करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Bye bye, take care, have a great day.